चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि UTI का कूपन कैसे बाय करना है। आप सबको पता होगा uti psa का अभी कूपन बाय नहीं हो रहा है, कोई, कोई दे ही नहीं पा रहा है। तो आज की इस वीडियो में यही देखेंगे UTI का कूपन कैसे लेंगे। साथ में UTI ने अभी चेंजिंग किया है, ये अपना नया वेबसाइट लॉन्च किया है ये वाला। तो इसका आईडी पासवर्ड आपके पास है तो भी लास्ट तक वीडियो देख सकते हो, अगर नहीं है तो भी देख सकते हो। पहले मैं ये बताना चाहूँगा uti psa का जो कूपन सिस्टम था ये UTI ने खुद बंद कर दिया। UTI ने कूपन सिस्टम अभी बंद कर दिया। अब ये क्या क्या है, बैलेंस वाला। तो अभी क्या करना होगा आपको, इस वाले पोर्टल में नया पोर्टल जो लॉन्च किया है यहाँ पर आपको Login करके बैलेंस ऐड करना होगा। तो बैलेंस ऐड कैसे करोगे, और अगर आईडी नहीं है आपके पास तो आईडी कैसे लोगे। इंस्टेंट आईडी मिलता है, साथ में आपका कूपन भी इंस्टेंट मिलता है। तो चलिए हम एक आईडी बना के दिखाते हैं, जिसके पास आईडी नहीं है वो कैसे आईडी बना सकता है, साथ में अगर आपके पास आईडी है तो वो कूपन कैसे ले सकता है। तो सबसे पहले आपको आ जाना है इस वाले वेबसाइट में, यहीं से आप अपना आईडी बना सकते हो और वो आईडी बनने के बाद आप यहाँ पर Login कर सकते हो। फिर आपको कूपन परचेस मतलब बैलेंस सेट करना है तो इस वाले वेबसाइट में Login करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट अकाउंट। तो यहाँ पर जो भी डिटेल्स मांग रहा है वो आपको फिलअप करना होगा, नाम, address, pin code, mobile number, email ID, state, company name मतलब आपका शॉप नेम, जो भी आपका शॉप का नाम होगा वो दे सकते हो, आधार नंबर, पैन नंबर। यहाँ पर आपको टाइप में सिलेक्ट करना है कौन सा आईडी लेना है आपको। तो यहाँ पर रिटेलर है, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर है, डिस्ट्रीब्यूटर है। तो रिटेलर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर पेमेंट गेटवे पेटीएम है, आप किसी भी किसी भी यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हो स्कैन करके। तो सबसे पहले ये सब हम भर लेते हैं, फिर आपको पेमेंट करके दिखाते हैं। आईडी आपको तुरंत मिल जाता है अपने रजिस्टर्ड ईमेल में, जो भी ईमेल दोगे। और एक चीज़ याद रखोगे, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, मतलब जो भी डिटेल्स ये मांग रहा है वो करेक्ट देना होगा। अगर इनकरेक्ट देते हो तो फ्यूचर में आगे चल के हो, ये हो सकता है कि अगर आप पासवर्ड भूल जाते हो, आईडी भूल जाते हो तो आपको रीसेट करने में दिक्कत आएगा, ठीक है। तो चलिए ये तो यहाँ पर हम फटाफट सभी डिटेल्स भर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हो जो भी डिटेल्स मांग रहा था मैंने फिलअप कर दिया है, हालांकि आप ब्लर टाइप देख रहे होंगे। अब यहाँ पर हम पेमेंट में क्लिक करते हैं। यहाँ पर जैसे पेमेंट में क्लिक करोगे ये आपको पेमेंट गेटवे में ले जाएगा। यहाँ पर एक ये दिक्कत आ सकता है, जैसे पेमेंट गेटवे में आओगे यहाँ पर देखिए ये क्यूआर कोड जनरेट नहीं हुआ। तो ये कभी-कभी हो सकता है क्यूआर कोड आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप क्या करोगे, रिफ्रेश बटन में क्लिक करोगे, कंटिन्यू में क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस बार क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। मान लो क्यूआर कोड जनरेट नहीं होता है तो रिफ्रेश बटन क्लिक करो, फिर कंटिन्यू में क्लिक करो, वो आपका क्यूआर कोड जो है निकल के आ जाएगा। अब यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ पर पेमेंट करेंगे। अभी ये रहा स्कैनर आ गया, स्कैन किए पे अपना जो भी कोड है वो कोड डाल देते हैं। ये पेमेंट हो चुका है, अब ये ऑटोमेटिक ये डिटेक्ट कर लेगा। ये देखिए ये पेमेंट सक्सेस। यहाँ पर इस बार ओके का ऑप्शन आएगा, आपको ओके कर देना है। यहाँ पर देखिए account create successfully send your email, तो ये बता रहा है आपका ईमेल में सेंड कर दिया गया है। और ये डायरेक्ट Login भी हो जाएगा जैसे ओके में क्लिक करोगे। अब पहले हम ईमेल चेक करेंगे कि ईमेल में मेल आया है कि नहीं। यहाँ पर देखिए हम अपना ईमेल आईडी ओपन किए हैं। यहाँ पर हम तीनों में चेक कर लेते हैं, प्राइमरी और यहाँ पर नहीं दिख रहा। आप स्पैम में जाएंगे एक बार, यहाँ पर देखिए स्पैम में आ चुका है, ठीक है। तो ये कभी कभी स्पैम में घुस सकता है। तो यहाँ पर देखो आपका आईडी शो कर रहा है, आपका जो भी आईडी रहेगा, आपका नाम, आपका आईडी, फिर आपका ये पासवर्ड रहेगा, ठीक है, याद रखोगे। और Login करने का लिंक भी जाएगा। तो अब चलिए यहाँ पर ये तो ऑटोमेटिक Login हो चुका है। अब क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर देखोगे UTI TLS, मतलब अगर आपको NSDL में काम काम करना है तो NSDL से भी कर सकते हो फिंगरप्रिंट के थ्रू, और UTI से भी कर सकते हो। तो UTI में अभी क्या है, UTI में आप दोनों प्रकार से दोनों प्रकार से आप पैन अप्लाई कर सकते हो, एक तो फिजिकल एक तो डिजिटल, मतलब फिंगरप्रिंट से भी अप्लाई होगा। जो नया वाला पोर्टल लेके आया है UTI ने, ये वाला पोर्टल, यहाँ से आप फिजिकल पैन अप्लाई कर सकते हो जैसे पहले करते थे PSA में, और साथ में डिजिटल मतलब फिंगरप्रिंट से भी अप्लाई कर सकते हो। फिंगरप्रिंट में दो घंटा या तीन घंटा में पेन मिलता है, जैसे NSDL में होता है सेम उसी प्रकार। तो यहाँ पर आप जैसे Login हो जाओगे तो यहाँ बता रहा है कि अपडेट करो KYC, तो यहाँ कुछ डिटेल शायद नहीं भरे थे, तो यहाँ पर देखिए एक जेंडर का ऑप्शन छूट गया था, सबमिट कर देते हैं। तो ये KYC complete हो गया मतलब। अब देखिए UTI का आईडी चालू करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर एक UTI PSA में क्लिक करना होगा और जनरेट PSA ID में आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपका कभी-कभी होगा क्या, इंस्टेंट आपको आईडी यहाँ पर शो करने लगेगा, जो यहाँ पर आपका Login होगा, जो आईडी मेन PSA में जो Login होगा, जो नया वेबसाइट लॉन्च हुआ है वो वाला आईडी आपको इंस्टेंट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, या फिर कभी-कभी इस प्रकार से देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगर ऐसा दिखाई दे आई टाइप का उल्टा आई, तो यहाँ समझ लो आपका लगभग 10-15 मिनट बाद यहाँ ऑटोमेटिक आईडी जनरेट हो जाएगा। तो चलिए हम थोड़ा देर वेट कर लेते हैं और यहाँ पर देखते हैं आईडी शो कर रहा है कि नहीं। तो चलिए यहाँ लगभग हो गया टाइम मेरा, लगभग सात से आठ मिनट या दस मिनट ही पकड़ लो, दस मिनट हो चुका है। हम क्या करेंगे, डैशबोर्ड में फिर से क्लिक करेंगे, UTI में क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर देखो ये आईडी जनरेट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर शो करेगा PSA login ID और PSA password. तो यहाँ पर देखिए आपका पासवर्ड यही है, आपका आईडी यही है और पासवर्ड यही है, सेम है। तो हम यहाँ से क्लिक कर तो यहाँ से हम अभी कॉपी करेंगे फानी, यहाँ से कॉपी करेंगे लास्ट जो भी नंबर है वहाँ तक। और आईडी जो आपको बनता है आपका लास्ट का सिक्स डिजिट मोबाइल नंबर रहता है और पहले का फोर डिजिट कुछ अलग जनरेट होता है, ठीक है, याद रखोगे। तो यहाँ से हम यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं और Login कर लेते हैं पीएसए में। आप जाएंगे पीएसए जो नया पोर्टल अभी लॉन्च किया गया है, यहाँ आएंगे और एक चीज़ यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन कोड मांगा जाएगा, तो रजिस्ट्रेशन कोड भी आपको मिल जाता है आपका ईमेल आईडी में। तो हम देख लेते हैं ईमेल आईडी में रजिस्ट्रेशन कोड आया है कि नहीं। यहाँ पर देख सकते हो ये पहले आईडी आया था, तो पहले आईडी आ जाता है ईमेल में, लेकिन यहाँ पर देखो आईडी में यहाँ पर सिर्फ नंबर है आपका, और वो जो आपका फानी बोल के था, फानी सी एस, वो नहीं आया, तो वो भी लगेगा जो यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। पूरा आईडी आपका क्या है, कंप्लीट आईडी ये रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कोड भी भेजा गया है, रजिस्ट्रेशन कोड दो बार भेज दिया है, ये देखिए रजिस्ट्रेशन कोड ये है। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट Login करेंगे अभी और आपको बैलेंस ऐड करके भी दिखा देते हैं कि बैलेंस कैसे ऐड करना होगा आपको। फर्स्ट टाइम जो आईडी है वही पासवर्ड रहेगा, आपको पासवर्ड चेंज करना होगा। आईडी पासवर्ड डाले, कैप्चा डाले, Login में क्लिक किए, यहाँ पर रजिस्टर्ड का ऑप्शन आएगा एक, तो फटाफट अपना एड्रेस वगैरह सब कुछ चेक कर लेना, सब कुछ सही है कि नहीं। अगर कुछ गलत लगता है तो वो आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ओके में क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट। यहाँ पर देखो आपका जो भी डिटेल्स आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था इस वाले पोर्टल में, सॉरी इस वाले पोर्टल में फानी पेन डॉट कॉम में जो भी डिटेल्स दिया था वो डिटेल्स यहाँ पर आपको शो कर रहा है यहाँ। तो एक बार चेक कर लीजिए सब कुछ सही है कि नहीं। अगर आपको लग रहा है कहीं गलत है तो यहाँ पर देखो डिस्ट्रिक्ट नहीं डिटेक्ट नहीं किया है तो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट रहेगा वो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर दोगे। फिर चेक कर लेना। फिर यहाँ सिक्योरिटी क्वेश्चन का ऑप्शन है, तो जो भी आप सेलेक्ट करना चाहोगे वो सेलेक्ट करो और उसका आंसर दो, ठीक है। अब यहाँ रजिस्ट्रेशन कोड आ चुका है। रजिस्ट्रेशन कोड आपको कहाँ मिलेगा, आपके ईमेल आईडी में भेजा गया है। तो ये रहा आपका रजिस्ट्रेशन कोड। हालांकि ये पहले मिल चुका है, दो बार आ, दो बार आ गया है। यहाँ पर देखो यहाँ भी रजिस्ट्रेशन कोड है और एक मेल आया है ये वाला, यहाँ भी रजिस्ट्रेशन कोड आया है। तो लास्ट में जो आया है वही कॉपी करते हैं या और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कोड डालोगे आप, हो गया। सबमिट में क्लिक करोगे। अब यहाँ पर बोलेगा आप अपना पासवर्ड चेंज कर लो। ये आईडी आपको एक बार एक्टिवेट करना है किसी तरह, ठीक है। किसी तरह क्या, ये सिंपल है, आप दो मिनट में एक्टिवेट कर सकते हो। तो सबसे पहले पूछा जा रहा है enter old I old password, enter new password, confirm new password. तो ओल्ड पासवर्ड क्या है, यही रहेगा, सेम जो आईडी था वही पासवर्ड रहता है पहले। फिर अपना पासवर्ड बना लो, जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहते हो। याद रखोगे पासवर्ड कुछ इस प्रकार से होना चाहिए, lower case letter, capital, upper case letter और नंबर, स्पेशल करेक्टर और कुछ मिनिमम पाँच करेक्टर का होना चाहिए, ठीक है। अगर आप देखो, अगर आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ साइड में देख सक देख सकते हो, एक सैंपल दिए है पासवर्ड का, इस तरह से आप पासवर्ड बना सकते हो।
सबमिट करते हैं। ये पेज अब लॉग आउट हो जाएगा, मतलब आईडी बन गया आपका, सक्सेसफुली Login हो गया, पासवर्ड चेंज हो गया, सब कुछ हो गया। अब ये लॉग आउट हो गया। अब यहाँ डायरेक्ट Login मत करो, अभी क्या Login करोगे तो क्या होगा, Login नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर पेज देखो, यहाँ लॉग आउट पेज में है आप। तो हम फिर से न्यू टैब खोलेंगे, फिर से मेन वेबसाइट में जाएंगे, मतलब मेन लिंक में। बहुत बार ऐसा होता है कि लॉग आउट अगर यहाँ लास्ट में रहा और वहाँ से आप Login करोगे तो नहीं होता है, ठीक है। तो हम यहाँ आईडी डालते हैं, पासवर्ड जो बनाए थे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, बैलेंस ऐड करके दिखा देते हैं आपको, ठीक है। कुछ इस प्रकार से अभी पैन कार्ड होगा। अभी नया वाला अगर आपने लुक नहीं देखा, जो नया वेबसाइट आया UTI की तरफ से, वो अगर आपने नहीं देखा अभी तक Login करके, तो यहाँ पर देख सकते हो अभी ये Login हो चुका है सक्सेस। अब यहीं से आप पैन अप्लाई कर सकते हो और दोनों मोड में कर सकते हो, डिजिटल मतलब ई के वाई सी के थ्रू और फिजिकल दोनों, ठीक है। यहाँ पर देखो अलॉटमेंट, यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको डिजिटल मोड और फिजिकल मोड का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर देखो बैलेंस जीरो है, ठीक है। बैलेंस कितना है, जीरो है। तो बैलेंस सेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये वाला आईडी जो आपको ईमेल में मिला था फानी पेन डॉट कॉम का, वहाँ पर आना होगा। फिर यहाँ पर जाओगे तो ये वाला आईडी आपको शो कर रहा है, जो आपका पीसी आईडी है वो यहाँ पर वैली आईडी शो कर रहा है। अब इसमें बैलेंस सेट करना होगा। सबसे बड़ी बात ये है, देखिए यहाँ क्वान्टिटी में डालोगे एक, या जो भी कूपन लेना है, मान लो दस कूपन लेना है तो दस डालोगे तो यहाँ पर कितना शो कर रहा है, एक सौ एक हज़ार तीस, दस कूपन का। तो अभी हम आपको लोड कितना देंगे, एक हज़ार सत्तर, मतलब चालीस रुपया ज़्यादा। मान लो अगर आपने एक कूपन बाय कर रहे हो, यहाँ पर एक डालेंगे हम एक, तो यहाँ पर देखो एक सौ तीन रुपया आपको पेमेंट करना है, लेकिन आपको लोड कितना देंगे, एक सौ सात रुपया, चार रुपया ज़्यादा, ठीक है। तो ये बात याद रखोगे। अब जो भी यहाँ पर आपको दिखा रहा है उससे चार रुपया ज़्यादा देने वाले हैं, ठीक है। मान लो डेली आप दस पेन अप्लाई कर रहे हो, दस, तो आपको कितना ज़्यादा दे रहे हैं, दस पेन अप्लाई कर रहे हो तो एक हज़ार तीस आपको पेमेंट करना है और आपको वॉलेट में देंगे हज़ार चालीस, मतलब चालीस रुपया ज़्यादा। तो चलिए यहाँ पर अभी जीरो है तो फटाफट मनी ऐड करेंगे। मैं परचेस में जाएंगे तो अभी बताएगा कि वॉलेट में बैलेंस नहीं है। वॉलेट सिस्टम सिर्फ इसलिए है कि अगर आप एन एस डी एल का अप्लाई करना चाहते हो, एन एस डी एल के थ्रू पैन अप्लाई करना चाहते हो तो एन एस डी एल से भी कर सकते हो, तो उसके लिए वॉलेट में बैलेंस चाहिए, ठीक है। तो एन एस डी एल एक्टिवेट करने के लिए आपको उनतीस रुपया सिर्फ यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये एक्टिव हो जाएगा। चलिए हम पहले हम मनी ऐड करते हैं, ऐड मनी अमाउंट डालेंगे, डेढ़ सौ रुपया डाल देते हैं। पेमेंट पेटीएम सेलेक्ट करते हैं, कोई भी यूपीआई से पेमेंट कर सकते हो, यहाँ पेटीएम लिखा हुआ है। ऐड मनी में क्लिक करोगे, यहाँ पर फिर से वही ऑप्शन आएगा, जनरेट क्यूआर कोड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर हम पेमेंट कर देते हैं डेढ़ सौ रुपया। डेढ़ सौ रुपया इसलिए हम ऐड कर रहे हैं ताकि आपको दिखा पाए कूपन ऐड कर, कर कूपन ऐड कैसे करना है। और ये अभी पेमेंट कर देते हैं, ये पेमेंट हो गया, ठीक है, सक्सेस हो गया। अब ये ऑटोमेटिक वॉलेट में ऐड हो जाएगा। ओके में क्लिक करेंगे, पेमेंट सक्सेस।
यहाँ पर देखिए डेढ़ सौ रुपया ऐड हो गया। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो ये एन का है, एन एक्टिवेट करेंगे, active this service, okay okay. यहाँ पर उनतीस रुपया माइनस हो जाएगा और कॉन्ग्रेचुलेसन, ये चालू हो चुका है। यहाँ पर देखो बैलेंस माइनस हो चुका है। अब हम अब हम परचेज कूपन करेंगे। मान लो सबसे पहले आप डैशबोर्ड में हो, UTI सर्विस में आओगे, परचेज कूपन में जाओगे, को कितना आईडी लेना है, कितना कूपन लेना है, एक कूपन 103, परचेज में क्लिक करेंगे। यहाँ क्या हुआ, परचेज कूपन सक्सेसफुली, बैलेंस देखोगे माइनस नहीं हुआ है, हो गया है, लेकिन पेज रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पर अठारह रुपया आपका बचा। तो अब वो पैसा वो पैसा आपको यहाँ ऐड होना चाहिए, मतलब कूपन का। तो हम यहाँ पर एक बार रिफ्रेश करते हैं, होम में क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखोगे अभी ये बैलेंस ऐड हो गया होगा। हाँ होगा, हो ये होगा ही होगा, क्योंकि ये ऑटो सिस्टम में चलता है। अभी ये Login सक्सेस हो रहा है, यहाँ देखिए एक सौ सात रुपया ऐड हो चुका है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से अभी आप UTI का पैन अप्लाई कर सकते हो, साथ में एनएसडीएल का काम करना चाहो तो एनएसडीएल से भी कर सकते हो, रिचार्ज भी कर सकते हो, और बैलेंस आप इंस्टेंट ले सकते हो। इसी प्रकार से पहले ऐड कर लो बैलेंस, फिर परचेस में जाओ, परचेस कर लो। मान लो UTI डाउन रहा तो आप एनएसडीएल में काम कर सकते हो, एनएसडीएल डाउन रहा तो UTI में काम कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पर आप जो भी बैलेंस ऐड करते हो पीएसए में, खास करके पीएसए में जब भी आप बैलेंस परचेज करोगे तो यहाँ को यहाँ आपको एक सौ तीन रुपया पेमेंट करना पड़ता है और एक सौ सात रुपया वॉलेट में लोड देते हैं, ठीक है। अगर आपके पास आईडी नहीं है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जाके ज्वाइन कीजिए और अपना काम जल्दी से जल्दी स्टार्ट कीजिए। और एक अपडेट आया है UTI की तरफ से, एक नया अपडेट आया है, वो नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। तो उम्मीद करते वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके जाओगे।